हाँ जी, नाम क्या है आपका?
भोला राम।
भोला राम जी।
हाँ जी।
क्या दिक्कत है आपको?
मेरे कमर में और पैर में दर्द है।
कमर में और पैर में दर्द है। कौन से साइड में है आपके?
दाईं साइड में।
बाईं साइड में है। कितने दिन से आपके दर्द है?
ये पंद्रह बीस दिन से है।
पंद्रह बीस दिन से हुआ है। कैसे हुआ था ये दर्द आपके?
ये धीरे धीरे कोई वजन से हुआ क्या पता कैसे धीरे पड़ रहा है।
अच्छा, वजन उठाते टाइम हुआ आपके हैं? हाँ, तो मैं आपको कुछ एक्सरसाइज मैंने आपको बता रखी हैं और कुछ एक्सरसाइज आपको आज करवा रहा हूँ।
हाँ।
तो आप पहले तो आप मेरे को बताओ कौन कौन सी एक्सरसाइज कर रहे हो आप, जो कितनी थेरेपी हो चुकी है आपकी यहाँ पे?
छः।
छः थेरेपी हो चुकी हैं। और आपको दर्द में कितना आराम है आपको?
सत्तर परसेंट आराम।
सत्तर परसेंट आराम है आपके। वेरी गुड, बहुत अच्छा है। और एक्सरसाइज जो बता रखी हैं हम और भी लोगों को बताना चाहते हैं ताकि लोग लाभ उठा सकें। तो कौन कौन सी एक्सरसाइज कर रहे हो बताओ एक बार।
एक तो कमर को ऊंचा उठाने की बता रखी है।
अच्छा, एक एक्सरसाइज कर रहे हो।
हाँ।
हाँ, तो इसको एक बार सही करें, एक बार इसको उठा के रखें।
जितना ऊंचा उठा के रखें।
जितना ऊंचा उठा रहे हैं उतना उठा उठा रहे हो आप हैं। ओ
जितना उठा सके उतना उठा के रखो, फिर थोड़ी देर रोक के रखो,
अच्छा, कितनी देर रोकते हो?
दस पंद्रह सेकंड तक रोक के
दस पंद्रह सेकंड तक रोकते हो। अच्छा अच्छा अच्छा, ये कितनी बार करते हो ये एक्सरसाइज?
फिर वापस नीचे ले लिया। ये दस पंद्रह बार करता हूँ।
एक बार में दस बार करते हो हैं?
हाँ।
बहुत अच्छा। अच्छा
पैर को इसको सीधा रखो,
अच्छा, एक पैर को चेस्ट की तरफ खींच रहे हो हैं?
एक को चेस्ट की तरफ खींचो, फिर इसको सीधा करो, फिर दूसरे को चेस्ट की ओर।
अच्छा, दोनों पैरों को करते हो एक,
हाँ, दोनों पैरों को जो पाँच पाँच दस दस बार करते हैं।
अच्छा, पाँच पाँच बार करते हो इसको। वेरी गुड। और अगली एक्सरसाइज कौन सी करते हो तो वो भी बताओ।
बराबर में ऐसे खड़ा करके फिर नवाओ, चेस्ट को इधर घुमाओ,
अच्छा अच्छा अच्छा, घुटनों को एक साइड में कर रखा है और गर्दन को अलग अपोजिट साइड में कर रखा है।
ऊपर फिर दोबारा इस इस साइड को चेस्ट
अच्छा अच्छा, वेरी गुड। ये इस कमर दर्द में बहुत ही बढ़िया इफेक्टिव एक्सरसाइज है। और जो अपना ये इनका घुटना है ये टकने के टकने के स्पर्श कर रहा है।
टखने के ऊपर
वेरी गुड। और इसको ये पाँच या छः बार एक बार करते हैं और दिन में तीन बार इनको बता रखी है।
जितनी बार हो सके उतनी तीन तीन टाइम करते हैं।
और इसके इनकी वजह से इनको सत्तर परसेंट आराम है। वेरी गुड। अगली एक्सरसाइज और बताओ कौन सी बता रखी है आपको?
अगली वो
करवट लेके उठो। कमर दर्द के रोगी हमेशा करवट लेके ही उठें और करवट लेके ही बैठें, ये सावधानी रखना बहुत ज़रूरी है, अन्यथा दर्द बढ़ जाता है। वापस जो काम करते हैं, थेरेपी करवाते हैं, वो काम नहीं करता।
ये है वो करता है।
बैठ के करते हैं, बैठ कर के, और इनके एक पैर में दर्द आता है, इसमें लेफ्ट साइड में दर्द आ रहा है इनके, कौन साइड में आता है आपके?
हाँ,
इस पैर में आ रहा है, तो दूसरी अपोजिट साइड वाले पैर को इस प्रकार से बैठ करके और घुटने को ऊपर नासिका की तरफ, नाक की तरफ, सिर की तरफ खींच रहे हैं।
ऊपर पकड़ के घुटने को थोड़ा घुटने को ऊपर की ओर
जितना खींच सकते हैं आसानी से एक एक पैर को पाँच पाँच बार ये करते हैं। वेरी गुड। जितना ला सकते हैं आप इजीली उतना लाइए और फिर पांच बार एक पैर को हमें करना है, फिर दूसरे पैर को करेंगे।
फिर इसके पश्चात दूसरे पैर से करेंगे। पैर को घुटने के ऊपर रख लेते हैं और घुटने को जितना ऊंचा उठा सकते हैं उतना उठा रहे हैं।
जितना ऊंचा हो सके।
वेरी गुड। आपको खिंचाव हो रहा है वहाँ कमर में कुछ, जहाँ भी खिंचाव हो वहाँ अपने को रोक देना है, वहीं तक अपने को खींचना है।
हाँ थोड़ा खिंचा।
शुरू में जब आए थे तो ये मुश्किल से उठा पा रहे थे और आज ये आराम से यानी कि अपने घुटने को नासिका से टच कर रहे हैं। और ये जो कमर में एक साइड में दर्द आता है अपना, कमर से उठ कर के पैर में आता है, उसके लिए ये जो साइटिका का पेन हो सकता है और स्लिप डिस्क का पेन हो सकता है, तो हम इसको हम इन एक्सरसाइज सरल सरल एक्सरसाइज से करना है। लेकिन आपको अपने योगा एक्सपर्ट के, अपने नेचुरोपैथी फिजिशियन या अपने फिजियोथेरेपिस्ट के डायरेक्शन में एक बार एक बार राय ले लें और इसके पश्चात इन एक्सरसाइज का आप कीजिए। निश्चित रूप से आपको बहुत बढ़िया आराम मिलने वाला है।